हेलो दोस्तों, मेरे पास इलेक्ट्रिक Chainsaw machine repair करने लेके आया था, उसमें कनेक्शन थोड़ा अलग है। मैंने पहली बार देखा ऐसे कनेक्शन है तो इसमें फील्ड जो होता है ना, फील्ड में दो वायर होता है और दो जो कार्बन होल्डर में जाते हैं ना, आर्मेचर के साथ टच होता है उसमें होते हैं। इसमें सर्किट ऐसे कुछ अलग थे, तो सर्किट ख़राब हो गया था, मशीन में कनेक्शन बराबर नहीं आ रहा था, इसी वजह से चल नहीं रहा था। मेरे को रिपेयर करना था, मैंने कुछ जुगाड़ से इसको ठीक किया है। इसमें आर्मेचर देखिए, और इसमें आर्मेचर में दो बैरिंग फिटिंग होते हैं। पीछे वाला बैरिंग का साइज है सिक्स टू जीरो जीरो और आगे वाला बैरिंग का साइज है सिक्स टू जीरो वन। तो इसमें जो गियर है ना, मैंने उसको घुमा के चेक किया, गियर में कुछ प्रॉब्लम नहीं था। आपको एक चीज़ हम समझाते हैं, इसमें जो बोल्ट होता है ना, दो होना चाहिए। सिंगल होने पे क्या होता है, जब भी हम चलाएंगे जो बोल्ट है ना जल्दी जल्दी प्ले हो जाता है और कटिंग में बहुत प्रॉब्लम होता है। तो आप अच्छे वाला एक Chainsaw मशीन जब भी ख़रीदे, आपको कुछ देख के ख़रीदना है। देखिए इसमें मैंने वायर को कटिंग की है सर्किट से, इसमें जोड़ेंगे। इसमें सीरीज जैसा कनेक्शन किया है, तो हमें इसे पैरेलल कनेक्शन करना है। सभी मशीन जैसे होता है तो इसमें भी हम सेम कनेक्शन करेंगे। तो इसमें वायर को खोल के हम वायर को अलग करके स्प्रिंग को जोड़ लेते हैं। देखिए इसमें सीरीज कनेक्शन कर दिया है, तो दोनों वायर को एक साथ जोड़ दिए हैं। तो हम इसको कटिंग करके इसमें स्प्रिंग को जोड़ेंगे, जैसे सभी मशीन में होते हैं। तो ऐसे ही सभी मशीन होते हैं, इसमें थोड़ा अलग है। तो कंपनी ने कुछ सोच के किया था, इसमें सर्किट तो नहीं मिला, तो मशीन को मेरे को चालू करना था। तो मैंने इसमें दोनों वायर को कटिंग करके जोड़ के इसमें स्प्रिंग जो है ना उसमें जोड़ दिए हैं। जो काम किया आपके साथ शेयर करते हैं, पूरा वीडियो देखिए। इसमें जो स्विच है ना सर्किट साथ, वो भी मशीन में फिटिंग नहीं होंगे, उसको फिटिंग मैंने किए हैं, मशीन भी चल रहा है बढ़िया से। कैसे किए हैं आपके साथ शेयर करते हैं।
फील्ड कॉइल में मैंने स्प्रिंग जोड़ लिया है। सभी मशीन में जैसे होता है सेम मैंने फिटिंग किया है। उसके बाद मशीन के अंदर हम फील्ड कॉइल को अच्छे से फिटिंग करने के बाद हम इसको चला के देखेंगे। तो इसमें जो कंपनी ने कुछ स्विच लग दिया है, आगे एक स्विच डाला है, पीछे भी स्विच है। तो आगे वाला स्विच ऑन करने के बाद पीछे वाला स्विच ऑन करने के बाद चलेगा। तो उसको भी हमें फिटिंग करना है। फील्ड कॉइल बड़े से फिटिंग हो गया है। इसमें कार्बन होल्डर का स्प्रिंग हम ऐसे रख लिया है, तो हमें उसमें फिटिंग कर लेना है। थोड़ा फास्ट में हम फिटिंग कर लेते हैं। तो सभी मशीन में जैसे हम स्क्रू ड्राइवर डाल के देख के उसमें स्प्रिंग को हम फिटिंग कर लेते हैं, तो ऐसे ही फिटिंग कर लेते हैं। थोड़ा टाइम लगा था, मैंने फास्ट में काम को कर लिया है, आपके साथ शेयर करते हैं। फिटिंग हो जाने के बाद आपको दिखाएंगे। देखिए बड़े से फिटिंग हो गया है, फील्ड बड़े से फिटिंग हो गया है। हमें स्विच के कनेक्शन करना है। सर्किट में जो स्विच है उसको कट करने के बाद हम फिटिंग कर लेते हैं।
आगे वाला स्विच मैंने फिटिंग कर लिया। पीछे वाला जो स्विच है तो सर्किट के साथ फिक्स्ड है, उसमें स्विच में बहुत सारे वायर है, तो हम इसको कनेक्शन नहीं कर पाएंगे। मेरे पास मैंने जो मशीन repair करता हूँ पावर टूल्स मशीन में जो भी स्विच फिट होता है उसी स्विच में हम फिटिंग करने की कोशिश करते हैं। तो मैंने कभी कभार स्विच तो फिट भी हो जाता है, तब उसमें जो ये जो मशीन है ना इसमें बड़े मशीन है, तो उसमें जो स्विच है छोटे स्विच फिट हो रहा है, तो हमें देख के स्विच फिटिंग करना है। जो हैमर ड्रिल मशीन है उसमें जो स्विच फिटिंग होता है वो हम इसके फिटिंग कर सकते हैं। उसमें कनेक्शन थोड़ा अलग होता है, उसमें रेगुलेटर होता है तो कम ज़्यादा करते हैं, तो ये जल जाने का डर लगा रहता है। तो मैंने फिर भी कोशिश किया उसको फिट हो जाए तो हम उसको फिटिंग कर पाएंगे। तो सभी स्विच को हम इसको डाल के चेक कर रहे हैं बड़े से फिट हो जाए। तो मैंने जितने भी स्विच था सबको चेक करके देखे हैं, तो कैसे फिटिंग किया आपका साथ शेयर करते वीडियो को देखिए।
सभी स्विच मैंने फिटिंग करने की कोशिश किया, फिटिंग बड़े से नहीं हुआ। तो उसके बाद मेरे को लगा जो फाइव किलो हैमर का स्विच होता है ना, इसमें फिट हो सकता है। तो ये भी स्विच फिटिंग नहीं हो रहा था। तो मैंने कैसे खोज किया इसको फिट कर पाएँगे तो आपके साथ शेयर करते हैं। देखिए मैंने कैसे फिटिंग करने की जो हम देखो मशीन को हम फेंक नहीं पाएँगे तो इसको कुछ भी करके चलाना है। तो कैसे हम चला पाएँगे तो दिमाग में भी हमें थोड़ा प्रेशर देना है, तो सोचना है। तो मैंने कैसे हर रोज़ काम करते आपके साथ शेयर करते, तो आपको भी ऐसे ही काम करना है। मैंने एक फाइव किलो हैमर का जो स्विच है ना, स्विच को मैंने कटिंग कर लिया। तो कटिंग करने के बाद उसको फिटिंग की है, आपके साथ कुछ शेयर करते हैं। मैंने और एक स्विच लेते हैं, तो स्विच को कट करते हैं तो आपको समझाने के लिए। तो नया स्विच है तो इसमें कैसे फिटिंग होता है, तो मैंने कुछ फिटिंग किए हैं, तो इसमें कुछ काट छाट कर लिया और इसमें बॉडी को भी थोड़ा अंदर से कटिंग किए हैं। तो फाइव किलो हैमर का जो स्विच है ना, इसमें जो लॉक स्विच होता है उसको मैंने कटिंग करके बाहर कर लिया है। तो कटिंग करने के बाद इसमें बड़े से फिटिंग हो रहा है। तो देखिए ऐसे स्विच रहते थे, मैंने इसमें थोड़ा बहुत काट छाट किए हैं और इसमें जो बॉडी है उसको भी काट छाट किए है। बहुत कुछ ढूंढा है, उसमें देखे भी है, बड़े से फिटिंग हो रहा है। तो फिटिंग तो पहले नहीं हो रहा था, उसको फिटिंग मैंने किए हैं, तो कुछ जुगाड़ से फिटिंग किया है। तो अभी बड़े से फिटिंग भी हो रहा है, इसमें देखने में भी अच्छा लग रहा है, जैसे लगेगा कंपनी वाला स्विच ही इसमें मिल गया, ऐसे नहीं है, मैंने इसको जुगाड़ से इसको तैयार किया है। तो बहुत खोज किया, आप भी खोज करेंगे ना आपको कुछ ना कुछ मिलेंगे, तो आप बड़े से उसको फिटिंग कर पाएंगे। तो देखिए कितना बड़े से फिट हो गया है।
स्विच के अंदर हम कनेक्शन जोड़ते हैं। स्विच के अंदर एक स्विच हम कनेक्शन देते हैं, एक तो डायरेक्ट होता है तो एक वायर हम डायरेक्ट कर लेते हैं। तो आगे वाला जो स्विच है उसी के साथ एक स्विच जोड़ते हैं और पीछे वाला स्विच के साथ एक स्विच जोड़ते हैं। तो सभी स्विच को हम कनेक्शन कर लेते हैं, करने के बाद चला के देखेंगे उसमें स्विच काम हो रहा है नहीं हो रहा है। स्विच बड़े से फिटिंग हो गया है तो कनेक्शन भी हमें चेक करना है, सीरीज में हम डाल के चेक कर रहे हैं। थोड़ा हम कपड़ा से सेफ्टी बना के उसमें चेक कर रहे हैं। तो ऐसे हम प्रेस करके देखते हैं इसमें कनेक्शन ठीक आ रहा है नहीं, कनेक्शन अभी तो नहीं आ रहा है स्विच प्रेस करने के बाद। तो इसमें हमें जो आगे वाला स्विच है उसको शॉर्ट करके चेक करना है, तो हम स्क्रू ड्राइवर लेके उसमें शॉर्ट कर लेते हैं। तो अभी स्विच आ रहा है तो दूसरे से हमें जोड़ना है तो बड़े से चलेगा। तो कनेक्शन मैंने रॉन्ग दिया है तो कनेक्शन को हमें चेक कर लेना है। तो मैंने टेस्टिंग कर लिया है। कनेक्शन मैंने घुमा दिया है तो अभी बड़े से काम हो रहा है। तो कपड़ा हटा के भी हम चेक करते हैं तो बड़े से काम हो रहा है। तो मशीन को हम फिटिंग कर लेते हैं। आगे वाला स्विच जो फिट होता है ना, तो एक खुल गया था जब मैंने स्विच चेक कर रहा था। तो फिर से हमें इसको फिटिंग करना है, तो इसको फिटिंग कर लेते हैं।
तो ऐसे प्रेस करने से बाहर हो जाएगा। तो इसमें कवर बड़े से फिटिंग करने के बाद हम स्विच को ऑन कर पाएंगे। तो सभी कुछ हम चेक करके इसमें कवर को हम फिट कर लेते हैं। देखिए स्विच बड़े से फिट हो गया है। पुराना वाला स्विच देखिए, तो इसको मैंने चेंज करके, मैंने कुछ जुगाड़ करके इसमें नया स्विच फिट कर दिया है। तो मार्केट में ये स्विच आपको खरीदने को मिल जाएंगे। फाइव किलो जो हमारा मशीन है उसमें जो स्विच फिटिंग होता है सेम स्विच फिटिंग होंगे। आपको पत्ती को खोल के इसमें स्विच को बैठा देना है, तो बड़े से फिट हो जाएगा। तो मशीन को फिटिंग कर लेते हैं, फिटिंग करके हम चला के देखते हैं। फिटिंग बड़े से हो गया तो घुमा के भी चेक करते हैं, बड़े से मूव कर रहा है। देखिए फिटिंग बड़े से हुआ है, तो आपको घुमा के भी चेक करना है। बड़े से मूव नहीं करेगा तो आपको खोल के चेक करना है। जब भी आप कार्बन फिटिंग करें वेब को चेक करते हुए आपको कार्बन को फिटिंग करना है। तो इसमें स्प्रिंग कटिंग हो गया था, स्प्रिंग को हम खोल के नया स्प्रिंग इसमें डाल लेते हैं। तो पुराना जो स्प्रिंग होता है तो कार्बन के अंदर जो रहता है जो छोटा हो जाता है, उसी स्प्रिंग को हम इसमें फिट कर लेते हैं। थोड़ा फास्ट में मैंने काम को कर लिया है, तो पहले हम ऐसे वीडियो आपको दिखाया है। स्विच कौन करना पहले पहले आ रहा है, गलत घूम रहा है, तो घूम जो रहा है ना ऐसे गलत नहीं, ऐसे ही घूमेगा, ठीक है, सीधे घूम रहा है। मशीन मैंने चालू कर दिया, ठीक है।
स्पार्क नहीं हो रहा है, वो भी मैंने चेक करके देख लिया। साउंड भी बिल्कुल ठीक ठाक है। मशीन बड़े से फिट हो गया, बड़े से चल रहा है। मेरे लिए एक लाइक कर दो यार। आप जब भी मशीन खरीदते हो तो आपको कंपनी वाला मशीन खरीदना है, चाइनीज़ वाला मशीन नहीं खरीदना है। तो ऐसे प्रॉब्लम में पड़ेंगे। तो मेरे से जितना हो पाता है हम कोशिश करते हैं उसको कुछ जुगाड़ करके उसको तैयार कर दें। तो आपके साथ जो रियल है, मेरा काम है, तो आपके साथ शेयर करते हैं आपको काम सिखाने के लिए। मशीन में कुछ भी पेयर पास नहीं मिलता है, आप उसको रिपेयर करके चला पाओ। तो मैंने बहुत मेहनत करने के बाद इसमें फिटिंग करके चला दिया। तो मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करके बताना आपको ऐसा काम कैसा लगा।